नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चेरपरीची दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए एक बेहधी महत्वपून जानकारी को ले करके जिहां लहसुन के फायदों और नुकसान के बारे में आज हम सभी जानेंगे इस एपिसोड के माध्यम से आम तोर पर लहसुन कई खा एंटी वाइरल एंटी फंगल और एंटी ऑक्सिडेंट गुन होते हैं इसके अलावा लहसुन विभिन्य प्रकार के विटामिन और पोशक तत्वों से भी भरपूर है इसमें विटामिन B1, B6 और C के साथ साथ मैगनीज, कैल्शियम, तामबा, सेलेनियम और कई अन्य रोजाना थोड़ी मात्रा में लहसुन का सेवन आपके स्वास्थे को बेहतर तो बनाता ही है परन्तु साथ ही में यह आपके शरीर को बीमारियों से संरक्षन भी प्रदान करता है लहसुन का सबसे अधिक स्वास्थे लाव लेनी के लिए इसे कच्चा ही खाना चाहिए पक के लिए आप इसका सेवन सुभा सुभा खाली पेट कर सकते हैं आए जानते हैं सबसे पहले लहसुन के कुछ लावों के बारे में हिरदय के स्वास्थे में सुधार के लिए जानते हैं लहसुन दिल के स्वास्थे के लिए एक उतक्रिष्ट आहार माना जाता है इससे रक्त परिसंचरण में सुधार लाने कोलेस्ट्रोल को कम करने और हिरदय रोग को रोकने में मदद मिलती है यह धमनी कला का ठिन्य के विकास या धमनियों के सक्त होने की गति को धीमा कर देता है यह दिल के दोरे या श्ट्रोक के जोखिम को कम करने में भी सहायक है लहसुन के हिरद हिर्दय के स्वास्थे में सुधार आएगा और हिर्दय को रोगों से संरक्षन प्राप्त होगा आप अपने चिकित सक्षे परामर्ष करने के बाद इस जड़ी बूटी के पूरक आहार यानि कि सप्लिमेंट्स का सिवन भी कर सकते हैं आई अब जानते हैं यह रक्त चाप को क रोजाना कुछ लहसुन की कलियों को खाली पेट खाना चाहिए अगर आपको लहसुन का स्वाद पसंद नहीं है तो इसे खाने के बाद आप एक गलास दूद पी सकते हैं आप लहसुन के सप्लिमेंट्स के खुराक भी ले सकते हैं लहसुन के लाफ गठिया रोग के दर्द को कम करने के लिए संधिय शोत यानि कि गठिया वाले लोगों में दर्द और अन्य लक्षणों को कम करने के लिए लहसुन का एक परखा हुआ और प्रभाव्य उपाय है इसमें नहीत एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी इंफलेमेंटरी गून गठिया के विभिन्य रूपों से जुडी सूजन को कम करने में मदद करते हैं इसमें एक डाइलील डाइसफाइड नामक योगिक भी शामिल है जो उपस्थित हानिकारक एंजाइमों को सिमित करने में सहायता करता है गठिया के कारण सूजन और जोडों में दर्द को कम करने के लिए अपने नियमित आहार में लहसुन शामिल करें इसका सेवन खाली पेट करना चाहिए आए अब जानते हैं अगला उपाय हम रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाने के लिए यानि कि प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने के बारे में लहसुन विटामिन C, B6 और सेलेनियम और मैगनीज जैसे खन प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देते हैं और खनीज और शोशन में भी सुधार लाते हैं इसके अलावा लहसुन में इंटी ऑक्सिडेंट और इंटी बायोटिक गुन होते हैं जो शरीर की सुरक्षा तंत्र और लड़ाई संग क्रमण को मजबूत करते हैं लहसुन खाने के लाव हैं सर्दी और खासी का प्रभावी इलाज जी हां लहसुन इंटी बायोटिक और इंटी वायरल लाव प्रदान करता है जो लहसुन को सर्दी और खासी के लिए एक अद्भूत उप्चार बना देती है इससे उपरी श्वसन संक्रमण की गंभीरता भी कम हो सक इसके अलावा लहसुन अस्थमा और ब्रंकाइटिस जैसे विभिन्य श्वसन स्थितियों के इलाज में अत्यधिक लापकारी है यह खासी संबंधित कफ निश्कासक को बढ़ावा देता है लहसुन खाने के अतिरिक्त आप लहसुन के सप्लिमेंट्स का नियमित आधार पर सेवन उपरीश्वसन संक्रमण को कम करने के लिए कर सकते हैं कच्चे लहसुन खाने के फायदे हैं कवक संक्रमण से लगने के लिए बेहद ही फायदे मंद लहसुन में शक्ति शाली इंटी फंगल यानि कि कवक रोधी गुन पाय जाते हैं जो फंगल संक्रमण से लगने मे सहायता करते हैं फंगल इंफेक्शन दाद का एक प्रमुख कारक बन सकता है लहसुन केंडीडा से लड़ने में भी मदद करता है कवक संक्रमनों को मात देने के लिए प्रभावी त्वचा शेत्रों पर लहसुन का जैल या तेल लगाएं मौखिक छाले से पीडित होने पर मुख के प्रभावी शेत्रों पर लहसुन का पेश्ट लगाएं अपने आहार में ताजा कच्चे लहसुन को शामिल करें आपका शरीर स्वस्थ रहेगा और कवक दुर रहेगा लहसुन का सेवन है इलर्जी में फायदे मंद जिहां लहसुन में उत्तम एंटिवायरल और एंटी इंफ्लेमेंटरी गुण पाये जाते हैं जो शरीर को विभिन प्रकार की एलर्जी से लड़ने में मदद करते हैं लहसुन ने एलर्जी क्राइनाइटीस के कारण हुई वायू मार्ग सुजन को कम करने में भी साकारात्मक प्रभाव दिखाया है इलर्जी सीजन के दोरान इलर्जी वाले लोगों को दैनिक लहसुन के पूरक लेने की सलाह दी जाती है रैशिश कीट काटने या किसी अन्य प्रकार की इलर्जी के कारण खुजली से तुरंत रहात पाने के लिए पीसे हुए लहसुन के पेश्ट को प्रभावी छेतर पर लगाना एक अच्छा विकल्प होता है लहसुन खाने के फायदे दिलाएंगे आपको दांत दर्द में रहत दांप दर्द को कम करने में लहसुन एक बहुत ही प्रभावी आहार है इसका श्रे इसमें निहित इंटिबैक्टिरियल और एनालजेसिक गुनों को जाता है दांप दर्द से ततकाल रहत पाने के लिए आपको बस लहसुन का तेल या क्रश किये हुए लहसुन का एक टुकड़ा प्रभावी दांप पर और आसपास के मसोनों पर लगाना होता है आपको रहत मिलती है आपका दांप दर्द बंद हो जाता है लहसुन का प्रयोग आपके पाचन क्रिया के लिए भी बहद लागकारी होता है लहसुन पाचन को बढ़ावा देने के लिए पीट के कारियों को नियंतरित करता है या गैस्टरिक रस का उत्पादन करने के लिए पीट की शलेश्मा जिली को उत्तेजित करता है जो पाचन पर क्रिया में मददगार है लहसुन जिगर को भी शरीर से वी शाक्त पदार्थों को छुटकारा दिलाने के लिए उत्तेजित करता है और साथ ही में जिगर को नुकसान पहुंचाने से भी बचाता है लेकिन इसका अर्थ बिल्कुल भी यह नहीं है कि आप लहसुन का सेवन अत्यधिक मात्रा में करें क्योंकि आप आचन तंत्र को परेशान कर सकता है लहसुन के और शद्य गून कैंसर को रोकने में सहायक होते हैं लहसुन कैंसर को रोकने में मदद करता है विशेष रूप से पाचन तंत्र और फेफ़डों के यह कुछ ट्यूमर के विकास पर भी रोक लगाता है और कुछ टिमर के आकार को कम करने में मदद करता है लहसुन में एलिल सलफर योगिकों की उपस्थिती कैंसर कोशिका में बृध्धी की गती को धिमा कर सकती है जिन लोगों के परिवारिक इतिहांस में कैंसर से कोई पीडित था तो कई प्रकार के कैंसर के खत करते हैं खाली पेट लहसुन खाने के फायदे वजन कम करने के लिए जिहां अगर आप लहसुन का उप्योग वजन कम करने के लिए करने जा रहे हैं तो इसे खाली पेट लेने का सबसे अच्छा तरीका है यह तरीका लहसुन से वजन कम करने का सबसे अच्छा घरेलू उप खाली पेट किया गया लहसुन बहुत जल्दी असर दिखाता है है यह आपके शरीर के चया-पचय को भी तेजी से भढ़ाता है है तो दोस्तों यह तो था लहसुन खाने का लाव लेकिन इसके साथ साथ इसको खाने के बाद होने वाली हानी को भी जानते हैं कि इसे हम अत्यधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो हमें हानी क्या क्या होगी लहसुन का भोग करने के बहुत सारे फायदे तो हैं परंतु साथ ही साथ इसमें स्वास्थे के लिए कुछ दूश प्रभाव भी नहीं थ हैं लहसुन का उप्भोग ब्लूंटिंग पीट फूलना गैस खराब पीट गंदी सांस और शरीर की गंध जैसे दुश प्रभाव को प्रेरित कर सकता है यदि आप पीट या पाचन समस्या से ग्रसित हैं तो साउधानी के साथ लहन सुन का उप्योग करें यह एक सकंद रोध यानि के रक्त पतला करने वाला के रूप में कारे करता है और रक्त पतला करने वाली दवाओं से हस्त छेप कर सकता है लहसुन कुछ HIV दवाओं का भी औरुद्ध कर सकता है लहसुन का सेवन करने से आपके शरीर एवं मुह से दुरगंध आ सकती है लहसुन के पूरक्या सप गर्भवती महिलाओं को नहीं करना चाहिए लहसुन वाटरीन इंटी प्लेटलेट साक्वी नावीर इंटी हाइपर्टेंसिव कैल्शियम चैनल ब्लोकर और इंटी बायोटिक दवाओं के प्रभाओं में हस्ते शेप कर सकता है इसलिए लहसुन का सेवन करने से पहले एक बार डॉक्टर से परामर्श अवस्य करना चाहिए हमने जो भी सावधानिया बताई इनका दैनिक सेहत बनाए रखने के लिए ध्यान रखना बेहत जरूरी है इसलिए अपने स्वास्ते को सही रखने के लिए इन प्रिकोशन्स को अपना करके इसके बाद आप अगर लहसुन का स से रिलेटेड फायदे हम बताते हैं इसके साथ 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 लौस इसलिए बताते हैं क्योंकि हर सबजी या फल या जो भी आउशद ही है वो किसी रूप में फायदा करती है तो अत्यधिक मातरा में उसका सेवन आपको नुकसान भी करता है इसलिए हम बताते हैं ताकि आपको उससे related कोई बीमारी हो जिसको कि वो बढ़ावा देती है तो आप उससे बच सकें उस बीमारी में उसका सेवन न करके उसका supplement यानि कि कोई और दवा ले सकें आप कोई और आउश्रत ही ले सकें इसलिए ये आज की हमारी जानकारी थी आप स अभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों